Good morning dear student. आज हम फर्स्ट क्लास में ENGLISH GRAMMAR का लेसन नंबर एट रीड करेंगे। जो आपका लेसन नंबर एट है उसका नाम है एक्शन ऑलरेडी हैपेंड, मतलब जो काम पहले ही हो चुका हो। तो आपको पता है जो काम हम कर रहे हैं या अभी हो रहा है वो प्रेजेंट में होता है, और जो काम हो चुका होता है वो पास्ट में होता है। अब हम पढ़ेंगे आपका lesson number eight. We know that action words are called verb, यानी we know हम जानते हैं दैट की action word are called verb. जो भी हम काम करते हैं या जो भी एक्शन लेते हैं वही क्या होता है, वर्ब होता है। यानी जो शब्द काम हो, काम होने का बोध कर रहा है वही वर्ब है। दूसरी लाइन है you do different action at different time. हम भिन्न भिन्न समय पर या अलग अलग समय पर अलग अलग काम करते हैं। लुक एंड रीड, देखो इसको और पढ़ो। इसमें I play, you play in the present, इसमें लिखा है मैं खेलता हूँ, मतलब मैं अभी भी खेल रहा हूँ, काम जारी है, तो वो किसमें होगा, प्रेजेंट में। इसमें लिखा है I played, मतलब मैं खेलता था। You played in the past, मतलब आप जो काम पहले कर चुके हो, मतलब मैं पहले खेलता था, तो वो काम हो चुका है, तो वो क्या होगा आपका, पास्ट होगा। So we use the past tense of the verb to talk about action that has already happened. So means इसलिए we use the past tense of the verb talk about action that has already happened, मतलब जो काम पहले ही किया जा चुका हो उसके लिए हम पास्ट टेंस का प्रयोग करते हैं।
We usually add D or ED to a verb to change it into the simple past tense. मतलब हम सामान्यतः डी और ईडी लगाकर पास्ट फॉर्म बनाते हैं, है ना। मतलब हम मुख्यतः डी और ईडी लगाकर ही पास्ट फॉर्म बनाते हैं। अब देखते हैं कुछ वर्ब दी हुई हैं वो हम कैसे पास्ट में बनाते हैं। जैसे प्रेजेंट वाली इस साइड दी है, ये सब प्रेजेंट वाली हैं, ये सब पास्ट वाली हैं। तो प्रेजेंट फॉर्म है आस्क, इससे बनेगा आस्क्ड, मतलब हमने आस्क में ईडी लगा दिया तो बन गया आस्क्ड। लाफ, लाफ से बनेगा लाफ्ड। जंप, जंप से बनेगा जम्प्ड। इनवाइट, इनवाइट से बनेगा इनवाइटेड। ड्रॉप, ड्रॉप से बनेगा ड्रॉप्ड। वॉक, वॉक से बनेगा वॉक्ड। इसी प्रकार हमें बनाएंगे। टाक से टॉक्ड, लाइक से लाइक्ड, क्लोज से क्लोज्ड, वांट से वांटेड, लिव से लिव्ड और ट्राई से ट्राइड। अब लिखा है we do not add D और E D to some verb, मतलब कुछ वर्ब में हम ई डी और डी जोड़े बिना भी पास्ट टेंस में वर्ब बना सकते हैं। अब वो कौन-कौन सी है हम देखेंगे। जैसे they have a different past form of their own, वो हैं हम पढ़ेंगे। जैसे वो खुद से बनती हैं, मतलब उनकी पास्ट फॉर्म वो खुद से बनाते हैं, उनमें डी और ईडी नहीं जोड़ते। जैसे ये प्रेजेंट फॉर्म दी हुई है, ये पास्ट फॉर्म दी हुई है। तो गो से वेंट, ड्रिंक से ड्रैंक, राइट से रॉट, ईट से एट। इस साइड की पढ़ेंगे। स्लीप से स्लेप्ट, ब्रेक से ब्रॉक, ड्राइव से ड्रॉव, कम से केम, टीच से टॉट, गिव से गेव, सी से शॉ और थिंक से थॉट।
इस प्रकार हमने वर्ब देखी कि कुछ वर्ब हम पास्ट फॉर्म में डी और ई डी लगाकर बनाते हैं, लेकिन कुछ वर्ब अपने से चेंजिंग करके बनती हैं। अब हम इसकी एक्सरसाइज करेंगे। Write the write the past tense form of the verb. Play से प्लेड, डांस से डांस्ड, क्लोज से क्लोज्ड, ट्राई से ट्राइड, क्राई से क्राइड। इसी प्रकार कम से केम, थिंक से थॉट, टीच से टॉट, ब्रेक से ब्रॉक, वांट से वांटेड, इनवाइट से इनवाइटेड, ड्रॉप से ड्रॉप्ड, जंप से जंप्ड, ड्रिंक से ड्रैंक, गो से वेंट, राइट से रॉट, बाई से बॉट, ब्रिंग से ब्रॉट, लाफ से लाफ्ड, जंप से जंप्ड। तो इस प्रकार हमने सारी वर्ब की पास्ट फॉर्म बना ली है। इस साइड हमने ईडी लगाया, जबकि इस साइड हमने उनकी फॉर्म में चेंज करके वर्ब बनाई है। I hope आपको समझ में आया होगा। Thank you.